गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम जो टॉपिक पढ़ रहे थे कंट्रोल ऑफ Air Pollution, जिसमें हमने गैसेस और पार्टिकुलेट मैटर को किस तरीके से कंट्रोल करें हवा में जाने को, तो वो पढ़ रहे थे हम। तो क्या डिवाइसेस हम यूज़ करें, तो पहले हमने particulate pollutants को हम कैसे आ, अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं, तो उसके हमने जो पढ़े थे ग्रेविटी सेटलिंग चैम्बर्स पढ़ा था पहला, साइक्लोन कलेक्टर्स पढ़ा था, डायनेमिक प्रेसिपिटेटर्स पढ़े थे। और अब है हमारा फोर्थ वन, वो है स्प्रे टावर्स। स्प्रे टावर्स में क्या होता है, ये एक टाइप का सिलेंड्रिकल आप ले लो, एक स्प्रे टावर जैसा आ, होता है ये इक्विपमेंट। तो इसमें जो आ, इसको स्प्रे टावर बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि जो डस्ट पार्टिकल जो होता है टेन माइक्रोमीटर साइज़ के, वो सेपरेट होते हैं। जो किस तरीके से वो सेपरेट होते हैं, यहाँ पे जो ये हम सिलेंड्रिकल इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, उसमें एक साइड से हम, एक साइड से उसमें एयर का इनलेट होता है, जिसके थ्रू जो भी डस्ट वाली एयर होती है, जिसमें डस्ट होते हैं, पार्टिकुलेट मैटर होता है, उसको वहाँ से फ्लो करवाया जाता है। तो दूसरा जो आउटलेट होता है वहाँ से साफ़ हवा बाहर चली जाती है, जब उसके डस्ट पार्टिकल उस निकल जाएँगे और साफ़ हवा दूसरे आउटलेट से निकल जाती है। इनलेट से उसको पास किया जाता है डस्टेड वाली हवा को, एयर को, तो आउटलेट से क्लीन एयर बाहर चली जाती है। अब इसमें क्या किया जाता है, इसमें स्प्रे किया जाता है पानी का, वाटर स्प्रेइंग किया जाता है इस इक्विपमेंट में, स्प्रे टावर्स में। तो जब पानी का स्प्रे होता है, वो पानी क्या करता है, वो टेन माइक्रोमीटर जो साइज़ के डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनको अपने साथ चिपका के नीचे सेटल डाउन करवाता है। बाकी जो हवा होती है वो जो आउटलेट होता है उसके थ्रू क्लीन एयर बाहर निकल जाती है। ये टेक्निक पर्टिकुलरली यूज़फुल होती है अगर हमें हैवी लोड ऑफ पार्टिकल्स, जो बहुत बारी बारी पार्टिकल्स होते हैं, उनको अगर हमें करना है तो ये टेक्निक यूज़ की जाती है कि पानी का स्प्रे किया और जो डस्ट है वो पानी के साथ चिपक जाती है और सेटल डाउन हो जाती है। और पानी को निकालने के लिए भी इस स्प्रे टावर में एक आउटलेट होता है जहाँ से वो पानी, गंदा पानी जो भी जिसके साथ डस्ट होता है वो निकल जाता है। तो आप जब मैं आपको ये डायग्राम भी साथ में दिखा रही हूँ अपने यूट्यूब से, तो एक साइड से जो एयर का इनलेट है वहाँ से वो वो एयर चली जाती है जिसमें डस्ट लेडन एयर है। दूसरे साइड से आप देख लीजिए एयर का आउटलेट है जहाँ से जो क्लीन एयर जब साफ़ हो जाती है वहाँ से निकल जाती है। और वाटर का स्प्रे जब किया जाता है तो वाटर के स्प्रे जो वाटर है वो कैसे बाहर निकलेगा, वाटर के लिए एक आउटलेट है, तो जो भी डस्ट अंदर होगा वो उस पानी के साथ चिपक जाके नीचे सेटल डाउन हो जाएगा और बाकी जो क्लियर हवा है वो बाहर एयर के आउटलेट से निकल जाएगी। तो ये है स्प्रे टावर।
अब नेक्स्ट है हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स। अब जो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स होते हैं ये काफ़ी एफिशिएंट और वर्सटाइल होते हैं। ये आ, काम करते हैं on the basis of electrostatic attraction. इसकी कंस्ट्रक्शन क्या होती है और वर्किंग इसकी कैसे होती है? जो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स होते हैं ये एक थिक सिलेंडर के बने होते हैं। Thick cylinder fitted with an inlet. इसके अं, इसके अंदर एक साइड से बॉटम में अगर आप देखोगे आ, आ, मतलब वहाँ से भी एक एंट्री होती है और टॉप पे आप देखोगे वहाँ से एक आउटलेट होता है। एक सिलेंडर टाइप होता है जिसके बॉटम में हवा को अंदर जाने के लिए एक रास्ता होता है। जो इनलेट अगर आप डायग्राम में भी देखोगे तो एक इनलेट शो किया गया है और टॉप पे एक आउटलेट होता है जहाँ से प्योर एयर बाहर जाएगी। तो जो इलेक्ट्रोड है इसमें एक इलेक्ट्रोड भी यूज़ किया जाता है जो फिट किया जाता है सेंटर में इस सिलेंडर के। उस इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया जाता है हाई वोल्टेज केबल के साथ, मतलब उसमें से इलेक्ट्रिसिटी जाती है। यहाँ पे electrode more than one electrode use किया जाता है, commonly use more than one electrode, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एनोड कैथोड। अब जो ये डस्ट होगी, डस्ट लेडन एयर, जो वो हवा जिसमें बहुत ज़्यादा डस्ट हो, जब हम जब वो पास इस इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स के थ्रू चली जाएगी, जहाँ पे इनलेट शो किया गया है एरो अगर आप देखेंगे डायग्राम में, तो वहाँ से जब ये जाएगी तो जो लार्ज साइज्ड पार्टिकल्स होते हैं वो सेटल डाउन हो जाते हैं ड्यू टू ग्रेविटी, क्योंकि ग्रेविटी उनको नीचे सेटल डाउन करेगी, वो अट्रैक्ट कर जाती है, ग्रेविटी उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है जब हेवी पार्टिकल होगा। अब जो स्मॉलर होगा वो जो स्मॉलर होगा वो स्मॉलर चार्जड पार्टिकल्स जो होते हैं, अब जो ये हमने पहले देख लीजिए हमने इलेक्ट्रोड यूज़ किया, जो वो इलेक्ट्रोड है वो क्या होता है, वो एक एक टाइप का कंडक्टर होता है जो एक अपना कॉन्टैक्ट बनाता है नॉन मेटेलिक मटेरियल के साथ। कभी भी कहीं कोई सर्किट है, जैसे हमें ये एक सर्किट था तो इसमें जो इलेक्ट्रोड है वो यूज़ किया गया है ताकि ये किसी के साथ कॉन्टैक्ट बनाए, किसी भी नॉन मेटेलिक सब्सटेंस के साथ कॉन्टैक्ट बनाए। जब हवा हमने इसमें से पास की तो उसमें बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स हैं, ये जो पार्टिकल्स होते हैं ये चार्जड हो जाते हैं। जब इलेक्ट्रिसिटी पास हुई इसमें तो जो स्मॉल चार्जड पार्टिकल्स थे, हेवी जो थे वो तो सेटल डाउन हो गए ड्यू टू ग्रेविटी, बट अब जो छोटे छोटे स्मॉलर पार्टिकल्स हैं वो चार्ज हो गए इस सिलेंडर में। तो जब चार्ज हो गए वो, तो वो इलेक्ट्रोड जो इलेक्ट्रोड हमने यूज़ किए उसके साथ अटैच हो गए। अब जो नेगेटिव चार्जेड पार्टिकल होगा वो अपोजिट वाले इलेक्ट्रोड के साथ अटैच हो जाएगा, और जो पॉजिटिव चार्जेड पार्टिकल्स होंगे वो अगर जो नेगेटिव वाले चार्जेड पार्टिकल्स होंगे वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड के साथ हो जाएँगे अटैच, जैसे कि एनोड है।
और अगर कोई नेगेटिवली चार्जेड पार्टिकल्स हैं तो वो पॉजिटिव के साथ, जैसे एनोड है। अगर कोई पॉजिटिव चार्जेड पार्टिकल्स हैं वो अपने आप को अटैच करते हैं कैथोड के साथ, जो नेगेटिवली चार्जेड इलेक्ट्रोड हैं। तो फिर जब ये उनके साथ अटैच हो जाते हैं तो धीरे धीरे ग्रेजुअली ये जो चार्जेड पार्टिकल्स होते हैं इलेक्ट्रोड के ऊपर लग गए होते हैं, ये ग्रेजुअली फॉल करते हैं डाउन टू द बॉटम, नीचे बॉटम में गिर जाते हैं इस जो भी ये सिलेंडर है, जो भी ये इक्विपमेंट बना हुआ है। बाद में जो हवा रहती है वो डस्ट फ्री रहती है और वो बाहर आ जाती है, कम्स आउट, जो आउटलेट बना हुआ है वहाँ से क्लीन, जो बॉटम बॉटम में तो इनलेट था मगर जो टॉप पे बना हुआ है वहाँ से एक आउटलेट बना हुआ है जहाँ से क्लीन एयर बाहर चली जाती है। जो हमने जो हवा डस्ट लेडन वाली थी जो इनलेट बॉटम के थ्रू चली गई थी, फिर वो साफ़ होके जिसमें से जो हैवी जो पार्टिकल्स थे वो तो settle down by the gravity हो गए, और जो छोटे चार्जर पार्टिकल्स थे वो अपने अपने इलेक्ट्रोड के साथ अटैच होके gradually fall down to the bottom हो गए। बाद में जो हवा रही वो डस्ट फ्री रही और वो वहाँ से आउटलेट से बाहर आ जाती है। अब जो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स हैं ये आ, इनको ड्राई प्रेसिपिटेटर्स बोला जाता है, क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं यहाँ पे स्क्रैपिंग के थ्रू ये रिमूव होते हैं, मगर कहीं कहीं पे जाके इनको वेट प्रेसिपिटेटर्स भी बोलते हैं, क्योंकि कहीं कहीं पे पार्टिकल्स को रिमूव करने के लिए पानी का यूज़ किया जाता है या तो हवा फ्लूइड का यूज़ किया जाता है, इसीलिए वहाँ पे वेट प्रेसिपिटेटर्स बोलते हैं। जो वेट प्रेसिपिटेटर्स होते हैं ये काफ़ी एफिशिएंट होते हैं, मगर कॉमनली जो प्रैक्टिकली यूज़ किया जाता है वो ड्राई है, ठीक है। अब जो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स हैं ये रिमूव करते हैं पार्टिकुलेट, इवन कितना छोटा सा पार्टिकुलेट, वन माइक्रॉन, मतलब एक माइक्रॉन वाला पार्टिकल जो होता है ये उसको एफिशिएंटली लगभग 99% इसकी एफिशिएंसी होती है किसी भी इतने छोटे माइक्रॉन को निकालने की, तो ये काफ़ी एफिशिएंट माना जाता है। तो ये हमारा हो गया इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स। अब जो एक और है वो है फैब्रिक फिल्टर्स। फैब्रिक फिल्टर्स जो होते हैं ये मोस्ट एफिशिएंट और ये सेपरेट कर सकते हैं पार्टिकल्स जिनका साइज़ लेस देन 0.5 माइक्रोमीटर का होता है डायमीटर में। ये उस लेवल के जो डस्ट पार्टिकल हैं उनको रिमूव कर सकते हैं। जब भी गैस या हवा जब इस आ, मतलब फैब्रिक इसमें वर्ड किया गया है तो आप एक टाइप से मैट समझ लिए, मैट जैसे वुड का, जैसे हम बोलते हैं जो हमने बनाई होती है चटाई टाइप की जो बनाई होती है, जो वुड की घास की बनी होती है, या अगर आप सेलुलोस जो पेड़ों से निकलता है, जो हमेशा वुडी में होता है, उनके जो आउटर सेल्स होते हैं प्लांट्स में जो आउटर सेल वॉल होता है, वो सेलुलोस का बना होता है, उसका पेपर बोर्ड बनता है, पेपर बनते हैं उस सेलुलोस से, तो उसी के एक तरफ से मैट बना, बने होते हैं। तो जब ये फैब्रिक फ़िल्टर यूज़ किया जाता है तो इसमें क्या क्या करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, आप एक टाइप की चटाई ही ले लो, वुड की जो बनी होती है, वो बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छे से उसमें इतने कोई गैप नहीं होती है, या सेलुलोस की भी कोई मैट ले लो, तो इसमें क्या होता है, डस्ट ट्रैप हो जाती है इसके अंदर जब भी हम एयर इसमें पास करते हैं। जो कलेक्शन ऑफ डस्ट इसमें फैब्रिक फ़िल्टर में जो होता है, एज ए फ़िल्टर हम यूज़ करते हैं, एज ए फैब्रिक फ़िल्टर हम इसमें सेलुलोस या वुड का फ़िल्टर बना देते हैं। इसके थ्रू जब एयर को पास आउट करते हैं तो इसमें क्या होता है, जो ये डस्ट है ये एक अपनी लेयर बनाता है इस फैब्रिक फ़िल्टर के ऊपर, जिसको हम फ़िल्टर केक भी बोल सकते हैं। एक टाइप की डस्ट लेयर बनाता है ये। तो ये काफ़ी एफिशिएंट होता है, डस्ट कलेक्टर होता है, बाकी हवा तो निकल जाती है और जो डस्ट है वो इसी सेलुलोस और इस वुड के मैट के ऊपर चिपक जाती है, तो बाकी जो हवा होती है वो क्लीन होके बाहर निकल जाती है। इवन ये छोटे छोटे फाइन डस्ट पार्टिकल को भी अपने अंदर कैप्चर कर लेता है। तो धीरे धीरे फ्रीक्वेंटली ये हवा को अच्छे से क्लीन करता है। आप डायग्राम में भी जब देखेंगे तो क्लीन एयर जब पास की गई है तो फैब्रिक के जो फिल्टर्स हैं डायग्राम में दिखाए गए हैं, तो वो उनके थ्रू पास होके नीचे एक डस्ट की लेयर सी बन जाती है, डस्टी एयर जो है, जब डस्टिंग एयर जब डाल दिया, फिर जो ऊपर फैब्रिक फिल्टर्स हैं वो डस्ट डस्ट उसके साथ चली जाती है, चिपक जाती है, और बाहर जो क्लीन एयर है वो ऊपर वाले आप डायरेक्शन में देखेंगे तो वो वहाँ से निकल जाती है। बाकी धीरे धीरे जो ये डस्टी लेयर जो होती है बनी फैब्रिक की, वो धीरे धीरे नीचे सेटल डाउन हो जाती है और बॉटम में डस्ट इकट्ठे हो जाती है। एज ए कलेक्टर ये काम करता है। तो फ़िलहाल तो आपका ये जो टॉपिक है, इसमें हमने कंट्रोल ऑफ Air Pollution जब पढ़ा तो हमने देखे थे कि डिवाइसेस जो हम particulate pollutants को किस तरीके से कंट्रोल करते हैं, वो कौन से डिवाइसेस हैं। तो इसमें हमने ग्रेविटी सेटलिंग चैम्बर्स पढ़े, इसमें हमने साइक्लोन कलेक्टर्स पढ़े, डायनेमिक प्रेसिपिटेटर्स पढ़े, स्प्रे टावर्स पढ़े, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स पढ़े और फिल्टर फैब्रिक फिल्टर्स पढ़े। अब हमारे को पढ़ने हैं डिवाइसेस जो कंट्रोल कर सके गैसियस पोल्यूटेंट। अभी तक हम सिर्फ particulate pollutant पढ़ रहे थे, अब हम गैसियस, गैस में, गैस वाले तो बहुत सारा पोल्यूशन हमारे हवा में होता है, तो अगर उस उन गैसेस को किस तरीके से हमें बाहर निकालना है जो हार्मफुल गैसेस होते हैं तो वो कैसे निकालना है वो नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो क्या कंट्रोल डिवाइसेस हैं फॉर गैसेस पोल्यूटेंट्स। फिलहाल के लिए हमने आज पार्टिकुलेट पोल्यूटेंट के जितने भी टेक्निक्स थे वो ख़त्म कर लिए। Thank you so much.